एक बार फिर स्वागत है दोस्तों आप सभी का अपने YouTube channel one to one classes में। मैं आप लोगों का अपना दोस्त niteshbajaj एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं दोस्तों। Governmentbudget मैक्रो इकोनॉमिक्स का one of the most important chapter दोस्तों, आज उसके कुछ बेहतरीन बहुत ही शानदार एमसीक्यू लोगों मैं आपके लिए आ गया हूं दोस्तों। ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत यूजफुल है जो तैयारी कर रहे हैं CUET economics डोमेन के लिए, जो तैयारी कर रहे हैं UPTGT Commerce के लिए या UPPGT Commerce के लिए, या फिर केंद्रीय विद्यालय के एग्जाम के लिए और नवोदय विद्यालय के एग्जाम के लिए। जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, उनके लिए वीडियो बहुत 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 ज्यादा यूजफुल रहने वाली है। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और आप सभी लोग कोशिश करिए मेरे साथ इन सारे एमसीक्यू जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही शानदार है Governmentbudget चैप्टर से, उन सबको सॉल्व करने की। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है, डिसइन्वेस्टमेंट बाय गवर्नमेंट मींस। डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है? क्या ये selling of fix capital asset है, या selling of share of public enterprise held by it है, सेलिंग ऑफ इट्स बिल्डिंग है, या selling of its building and shares है? डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है दोस्तों कि जब गवर्नमेंट अपनी इन्वेस्टमेंट को सेल ऑफ करती है, बेचती है। इन्वेस्टमेंट किसमें करती है? शेयर्स में, या अपना कोई सेक्टर बेच देती है, या अपने किसी सेक्टर के शेयर को बेच देती है, सो उसको हम डिसइन्वेस्टमेंट कह के चलते हैं। तो ऑप्शन नंबर 2 हमारा selling of shares of public sector enterprises held by it, ये दोस्तों हमारा डिसइन्वेस्टमेंट का एक बहुत अच्छा एग्जांपल है दोस्तों। और डिसइन्वेस्टमेंट हमेशा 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 हमारी कैपिटल रिसीट होती है। डिसइन्वेस्टमेंट हमेशा क्या होती है? कैपिटल रिसीट। कैपिटल रिसीट इसलिए है क्योंकि डिसइन्वेस्टमेंट से हमारी एसेट्स कम हो जाती है। ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों, क्योंकि ये हमारे एसेट्स को कम कर रही है, इसीलिए डिसइन्वेस्टमेंट हमारी क्या है? कैपिटल रिसीट है। आप ध्यान रख के चलेंगे। अगला सवाल आपके सामने दोस्तों आ चुका है। Let's see question number 2। Primary deficit is borrowing requirement of the government for making. Primary deficit borrowing requirement होती है, किस लिए होती है? क्या वो इंटरेस्ट पेमेंट के लिए होती है, अदर देन इंटरेस्ट पेमेंट के लिए होती है, पेइंग ऑफ पब्लिक डेट्स के लिए होती है, या payment of borrowing from RBI के लिए होती है? तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रख के चलिए, आपको प्राइमरी डेफिसिट का फॉर्मूला पता ही होगा, सब लोग जानते हैं। प्राइमरी डेफिसिट इक्वल्स टू, आप लोग जानते हैं formula, PD equals to fiscal deficit that is borrowings minus interest payment, ठीक है। तो प्राइमरी डेफिसिट में अगर आप ध्यान से देखें तो जो भी बोरोइंग्स है वो इंटरेस्ट पेमेंट देने के बाद ही बचेगी। जब आप बोरोइंग्स में से इंटरेस्ट पेमेंट निकाल दोगे तब आपका प्राइमरी डेफिसिट आएगा। इसका मतलब है अदर देन इंटरेस्ट पेमेंट हमारा सही आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का। तो इसका दोस्तों जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है वो है अदर देन इंटरेस्ट पेमेंट। आप लोग ध्यान रख के चलेंगे। बहुत ही सिंपल सा question, you need to remember this. Next question आ गया दोस्तों, government budget is an dash annual statement. क्या Governmentbudget हमारा एक्सपेक्टेड स्टेटमेंट है, एक्चुअल स्टेटमेंट है, एक्सपेक्टेड और एक्चुअल दोनों है, या कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों Government Budget हमेशा हमारा एक्सपेक्टेड एनुअल स्टेटमेंट, एक्सपेक्टेड इसलिए है क्योंकि मुझे नहीं पता कि सरकार के खर्चे कितने होंगे पूरे साल में, खर्चे फिर भी मैं बता दूंगा, लेकिन कमाई कितनी होगी I don't know. तो Government Budget हमेशा हमारा एक्सपेक्टेड है कि इतना खर्चा आ जाएगा, सरकार इतना खर्च करेगी और इतना कमा लेगी, तो ये एक्सपेक्टेशन है गवर्नमेंट की। I am not sure और no one can be sure of कि सरकार का खर्चा इतना ही होगा और सरकार एक साल में इतना ही कमाएगी। इस बात की श्योरिटी या इस बात की गारंटी कोई नहीं ले सकता, इसलिए ये हमेशा हमारा एक्सपेक्टेड एनुअल स्टेटमेंट, आप लोग ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। Next question, question number 4, loan from World Bank is an example of dash. World Bank से अगर दोस्तों मैं लोन लेता हूं तो क्या होगा? वर्ल्ड बैंक से लोन लूंगा तो पैसा तो आएगा, मतलब ये मेरी रिसीट है, फॉर श्योर ये मेरी क्या है, रिसीट है, क्योंकि पैसा तो आ रहा है, ठीक है। अब लोन आ रहा है, लोन है भाई, जब भी लोन आएगा तब तब आपकी लायबिलिटीज बढ़ जाएंगी। आप लोग जानते हैं लोन आपकी लायबिलिटी होती है, सब लोग जानते हैं यार, ऑब्वियस सी बात है, लोन इज अ लायबिलिटी, आपको फ्यूचर में उसको पे ऑफ करना है। जो लोग COMMERCE बैकग्राउंड से हैं वो तो बहुत अच्छे से जानते हैं लायबिलिटी का मतलब क्या है, और जो लोग COMMERCE बैकग्राउंड से नहीं है या फिर हो सकता है कुछ बच्चे हमारे साथ ह्यूमैनिटीज वाले भी प्रैक्टिस कर रहे हो, तो liability is just an obligation which you need to settle in future. एक ऐसा ऑब्लिगेशन, एक ऐसा पेमेंट ऑब्लिगेशन जिसको आपको फ्यूचर में सेटल आउट करना, उसको लायबिलिटी कहते हैं। तो आपने अगर किसी से लोन लिया है तो आपको भविष्य में उसको वापस देना पड़ेगा। तो इसीलिए जो लायबिलिटी बढ़ा रहा है, ऐसी कोई भी रिसीट जिससे लायबिलिटी बढ़ जाए वो हमेशा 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 कैपिटल रिसीट होती है दोस्तों। ये आपको ध्यान रख के चलना है, कोई भी रिसीट जिससे आपकी लायबिलिटी बढ़ जाए वो कैपिटल रिसीट है। इसीलिए जो लोन फ्रॉम वर्ल्ड बैंक है दोस्तों वो हमेशा मेरी क्या होगी, कैपिटल रिसीट होगी। आपको ध्यान रख के चलना है, जितनी भी बोरोइंग्स, जितने भी लोन है, ये सब के सब आपकी क्या बनेगी, कैपिटल रिसीट बनेगी। आपको हमेशा ध्यान रख के चलना है, भूलना बिल्कुल नहीं है दोस्तों, ध्यान रख के चलेंगे। इसके अलावा ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए जल्दी जल्दी, और आप लोग फुल जो पूरी पूरी बुक के टेस्ट होते हैं, पूरी Economics के टेस्ट, पूरी बिजनेस के टेस्ट, पूरे अकाउंट्स के टेस्ट, इतने शानदार शानदार सैंपल पर दोस्तों हम आपके लिए लेकर आते हैं। डेली बेसिस पर कंटेंट अपडेट होता है हमारी ऐप, अरे आपकी अपनी ऐप यार, आपकी अपनी ऐप ही है। ऐप का नाम है वन टू वन क्लासेस। आप जल्दी जल्दी इस ऐप को दोस्तों डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। वन टू वन क्लासेस की ऐप, आपकी अपनी ऐप, बहुत सारा मटेरियल दोस्तों इसके फ्री सेक्शन में जाकर आप लोग उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं और आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाली है। एंड फॉर श्योर इतना कुछ मटेरियल आपको फ्री में कहीं से नहीं मिल सकता दोस्तों। आपके लिए स्पेशली हम ये मटेरियल तैयार कराते हैं ताकि आपका मैक्सिमम बेनिफिट हो और आपकी तैयारी हो जाए बेहतर से बेहतरीन। दोस्तों हमेशा ध्यान रखेंगे आपके फेवर में, आपके लिए आपका YouTube channel one to one classes, आप है मेरे साथ, यानी कि आपके अपने दोस्त niteshbajaj के साथ आपके अपने YouTube channel one to one classes पे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, question number 5, which of the following is not an objective of government budget. इनमें से कौन सा Government Budget का ऑब्जेक्टिव नहीं है?
रीएलोकेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होता है, आप लोग जानते हैं। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होता है, इकोनॉमिक ग्रोथ होता है, लेकिन ये इंक्रीजिंग रीजनल डिस्पैरिटी नहीं होता। इंक्रीजिंग का मतलब है रीजनल डिफरेंसेस बढ़ाना, मतलब जो स्टेट्स के बीच में डिफरेंसेस हैं इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके या एक्टिविटीज को लेके या मनी को लेके, उसको बढ़ाना। क्या Governmentbudget स्टेट के डिफरेंसेस को बढ़ाने के लिए है? नहीं भाई नहीं, घटाने के लिए। तो रिड्यूसिंग रीजनल डिस्पैरिटी आना था इसका आंसर, या इंक्रीजिंग रीजनल डिस्पैरिटी लिखा हुआ है तो इंक्रीजिंग रीजनल डिस्पैरिटी इसका आंसर कभी नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। इंक्रीजिंग नहीं चलेगा मेरे भाई, डिक्रीजिंग चलेगा। तो हमेशा ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों, इसका सही आंसर हमेशा आपका क्या रहेगा? बाकी सब आपके जो है ऑब्जेक्टिव हैं, ये ऑब्जेक्टिव बिल्कुल भी नहीं है, तो यही इसका करेक्ट आंसर रहेगा, ध्यान रख के चलेंगे। Next question, question number six, borrowings is a capital receipt because, borrowings capital receipt क्यों है भाई? सिंपल सी बात मैंने आपको बताया, कोई भी कैपिटल रिसीट तब कैपिटल रिसीट बनती है या कोई भी चीज तब कैपिटल रिसीट बनती है जब या तो वो आपकी लायबिलिटी बढ़ा दे या फिर वो आपके एसेट घटा दे। क्या बात है, या तो लायबिलिटी बढ़ा दे या फिर एसेट घटा दे। क्या वो लायबिलिटी बढ़ाए? बिल्कुल। क्या वो एसेट बढ़ाए? ना। लायबिलिटी घटाए? ना। ऑल ऑफ द ना। मतलब सिर्फ एक ही कंडीशन है, जब जब कोई चीज आपकी लायबिलिटी बढ़ाएगी, ध्यान रख के चलेंगे, वो हमेशा क्या कहलाएगी? कैपिटल रिसीट कहलाएगी। आप लोग ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आप लोगों के लिए। Question number seven, fees of government college is a revenue receipt because, fees government की कॉलेज की जो भी फीस होती है वो रेवेन्यू रिसीट इसीलिए होती है क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि रेवेन्यू रिसीट की डेफिनेशन आपको पहचाननी पड़ेगी। रेवेन्यू रिसीट्स हमारी वो रिसीट्स होती हैं दोस्तों जो ना तो आपकी लायबिलिटी बढ़ाती हैं और ना ही आपके एसेट्स को घटाती हैं। अगर आपने अब तक Governmentbudget चैप्टर प्रिपेयर ही नहीं करा यार, तो आप लोग हमारी मैक्रो की प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें आपको Governmentbudget की वीडियो मिल जाएगी। उसमें एक वीडियो है मैक्रो का चैंपियन, भाई बहुत ही शानदार वीडियो है। वीडियो का नाम है मैक्रो का चैंपियन। भाई चैंपियन ही बनाना है तो देखो मैक्रो का चैंपियन एक वीडियो उसके अंदर आपको मिल जाएगी। उस वीडियो में मैंने तीन चैप्टर कवर करे हैं शॉर्ट में और बहुत अच्छे से कवर करे हैं, जिसमें government budget, money and banking और foreign exchange rate and BOP, ये तीन यूनिट हमारी बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट कवर करी गई है। आप एक बार अगर वो वीडियो भी देख लोगे ना तब भी आपके माइंड में चीजें फिट हो जाएँगी, सौ परसेंट फिट हो जाएँगी दोस्तों, हंड्रेड परसेंट। तो रेवेन्यू रिसीट वो रिसीट होती हैं जो ना तो आपकी लायबिलिटी बढ़ाती हैं और ना ही आपके एसेट घटाती हैं। तो ढूंढ लो, बताओ कौन से वाला है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है दोस्तों, it neither create any liability nor cause reduction in asset of the government. यही दोस्तों इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर टू हमारा बिल्कुल सही आंसर है, आप लोग ध्यान रख के चलेंगे। Next question, question number eight, In the government budget of 2021-22, Government of India has increased the tax slab for income group of rupees 10 lakh and above. Identify the objective of budget highlight. Obviously बात है भाई, जितने ज्यादा अमीर हो उतना ज्यादा आपसे ज्यादा लिया जाएगा, सीधी सी बात है। तो ये क्या है, क्या है, क्या है? यह है दोस्तों हमारा reducing inequality of income and wealth.
ये जो टैक्स है दोस्तों जो अमीर लोगों से लिया जाता है, जितने ज्यादा अमीर लोग उनसे उतना ज्यादा टैक्स लिया जाता है, इसको हम लोग प्रोग्रेसिव टैक्स के नाम से जानते हैं। प्रोग्रेसिव मतलब जो इंसान इंडिया में जितना ज्यादा अमीर होगा उसको उतना ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारा प्रोग्रेसिव टैक्स स्ट्रक्चर होता है जिसमें जितना ज्यादा अमीर वो उतना ज्यादा टैक्स देगा। और जो जीएसटी है आपका इनडायरेक्ट टैक्स है वो हमारा रिग्रेसिव टैक्स स्ट्रक्चर में है, जिसमें अमीर गरीब सेम लेवल का टैक्स दें तो वो इनडायरेक्ट टैक्स होता है, मतलब गरीब भी उतना ही देता है अमीर भी उतना ही देता है, उसे कहते हैं हम लोग रिग्रेसिव टैक्स स्ट्रक्चर। जबकि इनकम टैक्स हमारा होता है प्रोग्रेसिव टैक्स स्ट्रक्चर। आप छोटी-छोटी बातों को अगर नोट करते चलें तो मुझे लगता है आपकी तैयारी 101% बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाएगी दोस्तों। बने रहिए हमारे चैनल के साथ, आपका अपना YouTube channel one to one classes. Next question की ओर चलते हैं दोस्तों। Identify the indirect tax of the following option. Indirect tax कौन सा सबको पता है यार, इस क्वेश्चन में इतना टाइम वेस्ट क्यों करना। जीएसटी हमारा इनडायरेक्ट टैक्स है, मैंने आपको अभी बताया था। जीएसटी हमारा एक बहुत अच्छा एग्जांपल है इसका इनडायरेक्ट टैक्स का, आप लोग ध्यान रखे चलेंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक छोटी सी एडवाइस और दूँगा, कौन कौन से इनडायरेक्ट टैक्सेस सबसम्ड हुए थे जीएसटी में, मतलब कौन कौन से टैक्सेस को हटा के जीएसटी आया था। जैसे कभी एक आपने सुना होगा सेल्स टैक्स था, ठीक है, और आपने सुना होगा वैट था, वैट, ठीक है। तो ये कौन कौन से टैक्सेस को हटा के जीएसटी आया, आप इसको जरूर रीड करके जाइए। इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा टैक्स है जिसको हटा के जीएसटी आया, या कौन सा ऐसा टैक्स है जो अब तक अभी भी प्रेजेंट है। तो एक बार इसको जरूर रीड करके जाएँगे, आपको बेनिफिट मिल जाएगा इससे भी क्वेश्चन पे। Next question, question number 10, primary deficit in the government budget equals to dash. Primary deficit किसके इक्वल होता है? हम्म, देखते हैं। इंटरेस्ट पेमेंट के? No. Interest payment less borrowings? No. Borrowings less interest payment. Primary deficit का फॉर्मूला दोस्तों मैंने अभी आपको लिख के भी दिखाया था कि primary deficit equals to fiscal deficit, जिसको मैं बोरोइंग्स भी कहता हूं, ये मेरी बोरोइंग्स होती है, ठीक है, और इसमें से माइनस करता हूं इंटरेस्ट पेमेंट, ठीक है। तो ये मेरा इसका फॉर्मूला है, बड़ा ही सिंपल और बहुत ही प्यारा सा फॉर्मूला है, ठीक है। Borrowings minus interest payment is primary deficit, तो बोरोइंग्स लेस इंटरेस्ट पेमेंट, अरे भाई ये रहा ऑप्शन नंबर 3 रहेगा हमारा करेक्ट आंसर दोस्तों इसका, ऑप्शन नंबर 3 हमारा बिल्कुल correct answer, simple question. Next question, question number 11 दोस्तों, which one of the following is not a revenue receipt. इनमें से कौन सा रेवेन्यू रिसीट नहीं है? रेवेन्यू रिसीट कौन सी होती है दोस्तों? रेवेन्यू रिसीट हमारी वो रिसीट होती है जो ना तो आपकी लायबिलिटी बढ़ाती है और ना ही एसेट को घटाती है, मतलब जिनको मैं नोट ही नहीं कर सकता वो है। फॉरेन ग्रांट्स नोट नहीं होते, profit of public enterprise note नहीं होता, कॉर्पोरेट टैक्स नोट नहीं होता। रिकवरी ऑफ लोन दोस्तों नोट होते हैं। रिकवरी ऑफ लोन क्या होता है? रिकवरी ऑफ लोन हमारे एसेट को कम करता है। ये क्या बीमारी है, रिकवरी ऑफ लोन बता देता हूँ, काफी अच्छा और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्या होता है देखो, आपने किसी को अगर लोन दिया है, ठीक है, तो आपने अपने एसेट क्रिएट कर लिए, ठीक है, ये आप लोग जानते हैं भाई, COMMERCE बैकग्राउंड वाले बहुत जल्दी समझ जाएँगे इस बात को। अगर आप किसी को भी लोन देते हैं तो वो आपके एसेट क्रिएट होते हैं, ठीक है। अगर उस लोन की रिकवरी होगी, रिकवरी का मतलब पैसा वापस आ गया, अगर पैसा वापस आ गया तो मुझे अब एसेट कम करने पड़ेंगे या एसेट में से उस लोन को हटाना पड़ेगा, इसलिए मेरे एसेट कम हो गए।
इसीलिए रिकवरी ऑफ लोन हमेशा मेरा रेवेन्यू रिसीट है दोस्तों, ध्यान रख के चलेंगे इस question. Next question, question number 12, union budget कौन प्रेजेंट करता है पार्लियामेंट में? भाई ये तो सबको पता है, फाइनेंस मिनिस्टर। और फिलहाल हमारी जो करंट फाइनेंस मिनिस्टर है मिसेस निर्मला सीतारमन जी, तो वो हैं, उन्होंने प्रेजेंट करा है और हर बार पिछले 2-3 साल से वही प्रेजेंट कर रही हैं। ये आप लोग ध्यान रख के चलेंगे। क्वेश्चन आ सकता है प्रेजेंटली कौन हमारे देश के फाइनेंस मिनिस्टर हैं? मिसेस निर्मला सीतारमन। आप लोग ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। Next question, question number 13, primary deficit can be zero if. Primary deficit कब जीरो हो सकता है? भाई प्राइमरी डेफिसिट का फॉर्मूला होता है हमारा, अभी मैंने बताया था यार, बार बार ये क्वेश्चन आया जा रहा है, कुछ तो गड़बड़ है। Primary deficit equals to fiscal deficit minus interest payment. अगर मैं चाहूं कि प्राइमरी डेफिसिट जीरो हो, ये तभी हो पाएगा जब मेरा फिस्कल डेफिसिट और इंटरेस्ट पेमेंट इक्वल हो जाएगा। अगर ये दोनों इक्वल हो जाते हैं तो 100% मुझे विश्वास है जीरो आएगा। मतलब अगर मान लो फिस्कल डेफिसिट 5 है और इंटरेस्ट पेमेंट भी 5 है, तो 5 में से 5 के कितना आएगा? जीरो। वाह, तो इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 1। जब फिस्कल डेफिसिट और इंटरेस्ट पेमेंट इक्वल हो जाएंगे तो 100% मेरा प्राइमरी डेफिसिट क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। सो सिंपल क्वेश्चन यार, मजा ही आ गया। अगर आप लोग भी इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं साथ साथ और आपके भी आंसर सही आ रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताना कि आपके कितने आंसर सही रहे दोस्तों। इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और मुझे पता चल जाएगा कि आपको इस वीडियो का बेनिफिट मिल रहा है नहीं मिल रहा। जरूर बताइएगा दोस्तों, आपके कमेंट्स हमें बहुत ज्यादा जरूरी है, हमें हमारी हिम्मत बनाए रखने के लिए, हमें और ज्यादा अच्छा करने के लिए आपके कमेंट्स मोस्ट वेलकम है दोस्तों। जरूर कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 हमारे सामने आ चुका है। Dash is example of non debt creating capital receipt. दोस्त दो तरह की कैपिटल सीट होती है, एक डेप्ट क्रिएटिंग होती है, ठीक है, और एक होती है हमारी नॉन डेप्ट क्रिएटिंग कैपिटल रिसीट्स, ठीक है। अर्थात क्या है बेसिकली कि कुछ कैपिटल रिसीट ऐसी हैं जो लायबिलिटी बढ़ाती हैं और कुछ ऐसी हैं जो एसेट घटाती हैं, ठीक है। तो कौन सी ऐसी है जिसकी वजह से हमारे एसेट घट जाते हैं? तो दोस्तों एसेट घटते हैं रिकवरी ऑफ लोन में, आप लोग जानते हैं, मैंने आपको बताया, और डिसइन्वेस्ट में भी। इसलिए option number 4 both B and C, मतलब ऑप्शन नंबर 1 एंड 2 जो ये हमारे ऊपर वाले दोनों है, ये दोनों ही हमारे करेक्ट है, इसलिए ऑप्शन नंबर 4 हमारा बिल्कुल करेक्ट माना जाएगा। आप लोग ध्यान रखे चलेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन, ये दोनों ही ऐसी हैं जिससे आपके एसेट कम होते हैं, तो non debt creating capital receipt हमारी वो है जो आपके एसेट्स को कम करके जाएं, ये आप लोग ध्यान रख के चलेंगे। जबकि डेप्ट क्रिएटिंग वो होती हैं जो आपकी लायबिलिटीज को बढ़ाती हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे हमेशा इस बात को। Next question, question number 15, public goods कौन से होते हैं? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और, अ, सीबीएसई बोर्ड के पेपर में भी क्वेश्चन काफी बार रिपीट होता है। पब्लिक गुड्स वो गुड्स होते हैं जो बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट सेम टाइम पे सर्व करे। जैसे मैं आपको एग्जांपल लेता हूँ, स्ट्रीट लाइट, ठीक है, हैंडपंप, जो सरकारी हैंडपंप लगे होते हैं हर कॉलोनी में लगे होते हैं, वो बहुत सारे लोगों की नीड्स को इकट्ठा सेटिस्फाई करते हैं, इसलिए वो पब्लिक गुड्स कहलाते हैं। तो उसका सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 4, Satisfy collective needs of the people. तो ऐसी चीजें जो बहुत सारे लोगों की जरूरतों को एक साथ पूरी करे उनको ही दोस्तों हम लोग पब्लिक गुड्स कहते हैं। और ये सरकार के पब्लिक एक्सपेंडिचर की पॉलिसी के अंदर पब्लिक गुड्स पे ही पैसा खर्च होता है, या पब्लिक गुड्स के ऊपर खर्च करना पब्लिक एक्सपेंडिचर की पॉलिसी का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप लोग ध्यान रख के चलेंगे। गवर्नमेंट अपने बजट के थ्रू पब्लिक गुड्स के ऊपर बहुत पैसा खर्च करती है, क्योंकि पब्लिक गुड्स हमारी इकोनॉमी के लिए और हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों इस बात को। Next question, when a government through its budgetary policy makes alteration in saving and rate of investment in the economy, objective is to dash. देखो जहां पर भी सेविंग और इन्वेस्टमेंट के रेट में चेंज आए दोस्तों, आंसर हमेशा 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 इकोनॉमिक ग्रोथ के फेवर में रहेगा। ये आप लोग ध्यान रख के चलेंगे। इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब है कि गवर्नमेंट जो है इकोनॉमी की ग्रोथ के लिए मार्केट में सेविंग और इन्वेस्टमेंट के रेट को चेंज करती है। कभी गवर्नमेंट अच्छा रिटर्न देती है या कभी कभार गवर्नमेंट सेविंग पे भी अच्छा इंटरेस्ट देना शुरू कर देती है, ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा पैसा बैंक में जमा कराएं या ज्यादा से ज्यादा पैसा मार्केट में इन्वेस्ट करें। इससे ही हमारे देश की तरक्की हो सकती है। इकोनॉमिक ग्रोथ इसी को कहते हैं दोस्तों, ये आपको ध्यान रख के चलना है। जब भी कभी सेविंग और इन्वेस्टमेंट के रेट में चेंज आए, हमेशा आपका आंसर इकोनॉमिक ग्रोथ के फेवर में रहेगा। आप लोग ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। Next question, question number 17. Due to pandemic of COVID-19, Government of India has set aside a sum of rupees 500 crore for construction of health infrastructure in the state of Orissa and Jharkhand. Orissa and Jharkhand काफी ज्यादा बैकवर्ड स्टेट्स माने जाते हैं हमारे इंडिया के अंदर। उनके लिए अलग से 500 करोड़ निकाले गए ताकि वहां पे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव करा जा सके। ये क्या है भाई, बैकवर्ड स्टेट के ऊपर फोकस करा जा रहा है। ये सरकार क्या कर रही है, ये सरकार कर रही है बैलेंस रीजनल डेवलपमेंट, क्योंकि ऑलरेडी जो स्टेट डेवलप हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं कोविड नाइनटीन में, लेकिन जो डेवलप नहीं है बिल्कुल भी उनको डेवलप कराने की जरूरत है, बहुत ज्यादा जरूरत है। इसके लिए सरकार 500 करोड़ रुपए खर्च कर रही है, इसलिए इसको कहा जाएगा बैलेंस रीजनल डेवलपमेंट। हमेशा ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। Next question, question number 18, assertion reason आ गया। Higher value of fiscal deficit creates an alarming situation for the economy as a whole. जैसे जैसे फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा हर कंट्री के लिए मुसीबत बढ़ सकती है। ठीक है, बात तो सही लिखी हुई है। रीजन में क्या रखा है, fiscal deficit indicate the borrowing requirement of the government. Fiscal deficit government की बोरोइंग को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, लेकिन रीजन क्लैरिफाई नहीं कर रहा है कि क्यों अलार्मिंग सिचुएशन होती है इकोनॉमी के लिए, या जैसे जैसे फिस्कल डेफिसिट बढ़ता है क्यों कंट्री के लिए मुसीबत हो जाती है। रीजन में इस बात की क्लैरिटी नहीं। रीजन सच है बिल्कुल कि फिस्कल डेफिसिट बोरोइंग होती है, नो डाउट, मैं इस बात को जरूर मानता हूं, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, लेकिन आपका रीजन क्लैरिफाई नहीं हो पा रहा बिल्कुल, मतलब रीजन में कुछ दम नहीं है। मैं नहीं कह सकता रीजन भाई बड़ा शानदार, बिल्कुल सही करेक्ट है ना, इसलिए ऑप्शन नंबर 2 दोस्तों हमारा करेक्ट माना जाएगा कि असर्शन रीजन दोनों ठीक है अनडाउटेडली, लेकिन रीजन जो है वो करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा असर्शन को, मजा नहीं आया, रीजन में दम नहीं है बिल्कुल भी, इसलिए ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट माना जाएगा।
Next question, question number 19. The government has increased the rate of income tax. The objective of government is to dash. Income tax जब भी बढ़ेगा यार, एक ही पंगा है सारा का सारा, ये एक ही मेन एम है गवर्नमेंट का, that is redistribute income and wealth. भाई इनकम टैक्स को बढ़ाओ ताकि रिच और पुअर के बीच का गैप कम करा जा सके। इनकम टैक्स बढ़ेगा तो रिच लोगों की इनकम थोड़ी सी कम हो जाएगी। इस पैसे को गवर्नमेंट खर्च करेगी किस पे, पुअर लोगों के ऊपर, ताकि पुअर लोग थोड़े से ऊपर मूव करें और रिच थोड़े से नीचे आ जाए और इनके बीच का जो गैप है ये पहले से क्या हो जाए, कम हो जाए। तो ठीक है, सरकार सोच रही है, अच्छा सोच रही है, बहुत good, government is good, very nice. Next question, zero primary deficit का मतलब क्या होता है? प्राइमरी डेफिसिट दोस्तों जब भी जीरो होगा इसका मतलब है कि जो गवर्नमेंट है उसने बोरोइंग्स ली है इंटरेस्ट पेमेंट के लिए। इसका मतलब है जब भी प्राइमरी डेफिसिट जीरो होगा तब तब आपका फिस्कल डेफिसिट और इंटरेस्ट पेमेंट इक्वल हो जाएगा। अगर पीडी का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, that is fiscal deficit minus interest payment, ये आप लोग बहुत अच्छे जानते हैं। अगर पीडी जीरो हुआ इसका मतलब फिस्कल डेफिसिट और इंटरेस्ट पेमेंट इक्वल है, तब ये जीरो होगा, नहीं तो जीरो हो नहीं सकता बिल्कुल भी। इसका मतलब है गवर्नमेंट ने जो बोरोइंग्स ली है वो इंटरेस्ट पेमेंट को चुकाने के लिए है। इसका मतलब गवर्नमेंट बोरोइंग सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट पेमेंट को चुकाने के लिए ले रही है। इस बात को आपको ध्यान रख के चलना है दोस्तों। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलना भाई, क्योंकि बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस आप लोगों के लिए दोस्तों हम लेकर आएंगे, बिजनेस स्टडीज के लिए, Economics के लिए और हाँ जी बिल्कुल अकाउंट्स के लिए भी। तो अभी चैनल को SUBSCRIBE करिए, आपका अपना यूट्यूब चैनल one to one classes दोस्तों, हमेशा आपके साथ आपकी सेवा में।